नमस्कार दोस्तों, आप सब लोगों का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है और मैं एकादशी की तैयारी कर रही हूँ। कल है एकादशी, तो मैं घर में मिठाई बना रही हूँ। तो ये 7 Cup मिठाई की रेसिपी है जो मेरे यूट्यूब चैनल पे अपलोड है। मैं उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। साथ में तिल पपड़ी का, तिल पपड़ी भी बना रही हूँ, तो इसका भी मैं साथ में लिंक आपको शेयर कर दूँगी। साथ में लिंक शेयर कर दूंगी क्योंकि चावल भी नहीं चढ़ता है एकादशी के दिन, तो मैं उसलिए तिल पपड़ी की ये रेसिपी बना रही हूँ। साथ में मैं यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरी चाशनी बन रही है। करती जाऊंगी, मैं आप लोगों को बताती जाऊंगी। अब यहाँ पे मैंने तिल्ली को पीस लिया है, तो थोड़ा दरदरा पीसा है, उसी टाइप से मूंगफली को भी सेक के मैंने पीस लिया है। थोड़ा सा दरदरा सा पीछा, अ, पीसा है तो एक क्रिस्पनेस सा आता है ना, जैसे हम जब खाते हैं तो मूंगफली के दाने आते हैं तो बहुत ही अच्छे लगते हैं। और चाशनी मैंने 2 तार की रखी है। अगर आपकी चाशनी थोड़ी सी हार्ड हो जाती है या कम पड़ती है तो आप थोड़ा सा उसमें दूध डाल दीजिएगा, तो बहुत अच्छी से आपकी तिल पपड़ी जम जाएगी। ये देखिए थोड़ा सा ऐसा देख रहा है ना भूरा भूरा जैसा, तो आपको लगता है चाशनी कम पड़ गई है, तो दूध डाल दीजिएगा। अब इधर मैं 7 Cup मिठाई की तैयारी कर रही हूँ। बेसन बहुत अच्छे से सिक गया है, तो ऐसे छूट जाएगा ना, तब समझ लीजिए कि हाँ सिक गया है। अब हम यहाँ पे रंगोली बनाने, अब हम रंगोली बनाना स्टार्ट कर दिया है क्योंकि शाम हो गई है और ये 2 बजे का टाइम है जब हम रंगोली बना रहे हैं। और ये देखिए मेरी रंगोली कंप्लीट हो गई है। अब मैं तुलसा जी का लहंगा बनाने जाऊंगी। ये साड़ी है और न्यू साड़ी है, तो मैं इसका लहंगा बनाऊंगी क्योंकि बाद में हम किसी भी पंडित को इसको दान कर सकते, सॉरी पंडितानी को दान कर सकते हैं। तो इस टाइप से आप फोल्ड कर दीजिए, अपनी तुलसा जी को नाप लीजिए कि कितना है। उस टाइप से इस साड़ी को मैंने डबल उससे फोल्ड कर लिया और ऐसे प्लेट बना बना के आप अच्छे से पूरा लहंगा बना सकते हैं। ये देखिए इस टाइप से बहुत ही खूबसूरत लगता है ये लहंगा। ये देखिए इस टाइप से मैंने तुलसा जी को पूरा लहंगा पहना दिया है अच्छे से। और मैंने पल्ला आगे साइड का लिया है क्योंकि शादी में सब आगे साइड का पल्ला लेते हैं, उसी टाइप से मैंने तुलसा जी को आगे साइड का पल्ला लेके पूरा पहनाया है।
कुत्ता चला रहा हूँ।
ये देखिए साथ में अब हमने ठाकुर जी भी बिठा दिए हैं और नारायण भगवान भी बिठा दिए हैं। तो मेरे हस्बैंड उनको तैयार कर रहे हैं और ये मेरी पूरी तैयारी कंप्लीट हो गई है। छोटी मोटी जो चीज़ें हैं वो भी हम कर रहे हैं साथ में। अब हमने पूरा तैयार कर दिया और पूजा भी हो गई। अब हम फेरे ले रहे हैं, तो हम साथ में भगवान को उठा भी रहे हैं और शादी भी कर रहे हैं क्योंकि आज देव उठनी 11 से। अब मैंने भगवान को भोग लगा दिया। सॉरी इसका सारा वीडियो लेना मैं भूल गई थी। अब हवन हो गया है। Thank you so much मेरे चैनल को देखने के लिए। Thank you.